Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन है उसे प्रेस जरूर कर लें ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। आज के वीडियो में बताने वाली हूँ somvati amavasya 2023 कब है, जिसको हम लोग सोमी अमावस्या भी कहते हैं, मौनी अमावस्या भी कहते हैं। तो आइए सबसे पहले जानते हैं सोमी अमावस्या कब है, जानिए डेट, शुभ मुहूर्त और महत्व। somvati amavasya 2023। सोमवती अमावस्या के दिन भगवान शिव और माता पार्वती की आराधना करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। इसके अलावा इस दिन स्नान दान का भी खास महत्व है। somvati amavasya कब है? somvati amavasya 2023। यूँ तो हर माह अमावस्या आती है, लेकिन फाल्गुन महीने में आने वाली अमावस्या बेहद खास है। इस साल ये पावन दिन 20 फरवरी को पड़ रहा है। सोमवार के दिन अमावस्या होने की वजह से इसे सोमवती अमावस्या कहा जाता है या सोमी अमावस्या कहा जाता है। हिंदू धर्म में सोमवती अमावस्या का विशेष महत्व है। कहते हैं इस दिन दान करने से दो गुना फल की प्राप्ति होती है। सोमवती अमावस्या के दिन दान के अलावा स्नान और तर्पण का भी खास महत्व है। सोमवती अमावस्या या सोमी अमावस्या का धार्मिक महत्व। सोमी अमावस्या के दिन भगवान भोले शंकर और माता पार्वती की पूजा का विधान है। इस दिन शिव गौरी की उपासना करने से अखंड सौभाग्य का आशीर्वाद मिलता है। सोमवती अमावस्या के दिन विवाहित स्त्रियां अपने पति की लंबी आयु के लिए व्रत भी रखती हैं। इस दिन विवाहित स्त्रियां व्रत रखकर पीपल के वृक्ष की दूध, जल, पुष्प, अक्षत, चंदन इत्यादि से पूजा करती हैं और वृक्ष के चारों ओर 108 बार कच्चा सूत का धागा लपेटकर परिक्रमा करती हैं। साथ ही इस दिन मौन व्रत रखने की भी परंपरा है। सोमवती अमावस्या की के दिन पूजा पाठ, दान और तर्पण करने से विशेष फल मिलता है। इस दिन भगवान भोलेनाथ की विधिवत पूजा करने से घर में सुख और समृद्धि बनी रहती है। somvati amavasya 2023 शुभ मुहूर्त। अमावस्या तिथि प्रारंभ शाम चार बजकर अठारह मिनट से उन्नीस फरवरी 2023 को। अमावस्या तिथि समाप्त दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट पर बीस फरवरी 2023 को। सोमवती अमावस्या 20 फरवरी 2023 को है। स्नान दान मुहूर्त सुबह छः बजकर छप्पन मिनट से सुबह आठ बजकर बीस मिनट तक है। पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह नौ बजकर पचास मिनट से ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट तक। सोमी अमावस्या के दिन करें ये उपाय।
पहला, परिवार में धन धान्य की वृद्धि के लिए आज के दिन शिवलिंग पर दो मुट्ठी चावल अर्पित करें। साथ ही अपने घर की सुख समृद्धि के लिए भगवान से प्रार्थना करें। दूसरा, अपने अच्छे स्वास्थ्य के लिए आज के दिन दूध में थोड़ा सा गंगा जल डालकर शिवलिंग पर अर्पित करें। तीसरा उपाय, अपने जीवन साथी की तरक्की के लिए आज के दिन शाम के समय घर के मंदिर में या ईशान कोण में गाय के घी का दीपक जलाएं, लेकिन ध्यान रहे कि रुई के स्थान पर लाल रंग के धागे की बाती लगानी है। साथ ही अगर संभव हो तो दिए में केसर के एक दो रेशे भी डाल दें। चौथा उपाय, अगर आपकी कुंडली में काल सर्प दोष है तो आज सोमवती अमावस्या के दिन चांदी के तार से बने नाग नागिन की विधिवत पूजा करके उन्हें शिवलिंग पर चढ़ा दें। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये सोमवती अमावस्या वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। मेरे वीडियो को एंड तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thanks for watching, keep support.